नमस्कार दोस्तों मैं इंकोर उपार्थिया स्वावत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट अनलिसिस में दोस्तों यहाँ पर बात करूँआ . इसि के बारी में इसके बारे में लेडिसक्ष करने वारा हूँ यूझा करते हैं आगे बढ़ाते हैं तो जमन नमबर सहां ते मैंने आप सब एके ही साथ शेयर कर दी ऐए inequality ओर है बुए इसी नहीं है कर modern market open होने से पहले सब कुछ रीचैप कर लिकाप अगर HDFC बैंक के स्टॉक की बात करें तो 1692 रूपीस के लेवल्स पर ट्रेड करता हुआ दिखाया यह इस टॉक आपको अरॉंड थर्सडे के सेशन में क्लोजिंग देता हुआ दिखाया इस बैंक के स्टॉक की बात करें तो यह मैंने के अपने कोर्स में सजेस्ट भी कराये टॉक 10 स्टॉक में एक स्टॉक यह भी है वैल्यूशन पिक के रूप में जहां पर आप दो से तीन साल के लिए निवेश करते हैं और मुस्ट चॉविस सो रुपे तक कि आपको लक्षे देखने को मिलेंगे 1570 रुपे था जब मैंने आ स्टेंडर ओन बैसिस पर देखना है मैं ऐसे एक स्टेंडर ओन बैसिस पर आगया हूं मैं तो कंपनी ने मार्च कॉट में 12,047 करोड रुपीज का पेश करा है और मार्केट की एक्सपेक्टेशन 12,400 करोड की दी तो अल्मोस्ट अल्मोस्ट यह साड़े 300 करोड कम आया है प स्टेंडर मार्च में कंपनी ने 10,55 करोड का पेश करा था उसके सामने 12,47 करोड का है तो यहां ठीक है अब एक बार हम पूरा फाइनेंशियल यह के बारे में देख ले तो 44,000 करोड का प्रोफिट HDFC बैंक ने पेश करा है मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा फाइनेंशियल यहां फाइनेंशियल 22 में यह फाइनेंशियल 23 के नम्बर्स आगे आपके लिए 2020 पिछली साल जो फाइनेंशियल खतम हुआ है उसमें HDFC बैंक प्रोफिट के मामले में टॉप 5 में फिफ्ट नमबर पे था और इस बार HDFC बैंक ने 44,000 करोड का profit post करा है और TCS जो पिछली बार आपके लिए almost I think third number पे था उसका मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ वो इस बार भी list में है या नहीं है वो list में है लेकिन इस बार HDFC बैंग ने उसे पीछे कर दिया है HDFC बैंग ने 44,000 करोड का profit पेश करा है और TCS ने पूरे financial year में currently around आप देख सकते हैं या पे लगबाग 42,000 करोड का profit पेश करा है पिछली बार PCS आपके लिए number 4 पे था इदी और HDFC बैंग नमबर 50 पे था इस बार HDFC बैंग ने TCS को पीछे कर दिया एक चीज तो हम देखे पारें तो HDFC बैंग का 44,000 करोड का profit है तो इस बार भी है भारत की टॉप प्रॉफिट वेकिंग में पांच टॉप 5 में से एक number definitely आने वाला HDFC बैंग का दिख रहे हैं expectation से कमजोर है plus quarter on quarter basis पे भी कमजोर है company ने dividend भी announce कराए dividend के लिए record date करी गई है वो भी मैं आप सभी के साथ share कर देता हूँ पहले मैं आपको बतादू company ने जो dividend दिया है वो 19 रुपे पर share का है dividend तो अच्छा दिया है company जिसके लिए record date fix करी गई है 16th में की यान इंट्रेस्ट ब्याज कितना बनाया है company ने तो quarter 4 की बात करें तो interest and less interest expense around around company ने जो बनाया है वो रुपीज 23 था इंट्रेस्ट एंट्रेस्ट एक्सपेंड़ अच्छा जो कमाया है और उस जिसमें से इंट्रेस्ट बढ़ा दिया है उसे अटा दिया जाए तो फिर actually है लेकिर मैं आपके साथ overall share कर देता हूं तो यहां पे न आई जी हां तो जो आपके लिए company ने इंट्रेस्ट एंट्रेस्ट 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 एक्सपेंड़ आ रहा है जो ब्याज कमायी और जो ब्याज एक्सपेंड करिए बढ़ाई है उसको देखते हूं जो अगर आप compare करोगे तो वह अरूंड एरूंड 23,351 क्रोड का 18,882 क्रोड के सामने जिसका 24,000 क्रोड का अनुमानता एक्चुली में तो उससे कम आया ग्रू 23.7 परसेंट कोर एन आई एम देखो कि तो 4.1 परसेंट पे हैं टोटल एसेट्स के साब से एंट 4.3 परसेंट हैं बेस्ट ऑन अर्निंग एसेट्स के साब से जी एन पीए जो कि वीक लग रहे हैं और में भी इस तो आपके लिए एक से देड़ परसेंट की नेगेटिव करता हुआ दिख सकता है और अगर नहीं दिखता तो समझ लीजिए जैसे क्वाटर फोर के अपडेट्स के सामने खराब अपडेट्स पर भी स्टॉक पॉजेटिव रेक्शन दे र तो 1650 से लेकर साट के बीच में स्टॉक आ सकता है करेक्शन में उसके बाद हमें रिव्यू करना चाहिए कि और फर्दर गिरावट हो रही है रिकवडी आ रही है तो यह मेरी तरफ से आपके लिए वीडियो HDFC बैंके स्टॉक के ऊपर आपको समझ और प्रसंदॉन आयोगी दियुग है ।